Hello guys welcome back to my channel. So guys आप देख सकते हैं आज मैं आपके लिए बहुत ही बड़ा toycollection लेके आया हूं, जिसके अंदर आप देख सकते हैं सारे टॉयज पिंक color के होने वाले हैं और ये बहुत ही अमेजिंग toycollection होने वाला है। इसमें स्टेशनरी आइटम भी है, टॉयज भी हैं, गैजेट्स भी हैं, है ना। सो गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही यूनिक यूनिक टाइप की चीजें आपके सामने रखी हुई हैं। इतनी सारी चीजों में से अगर आपने एक भी चीज इस्तेमाल किया तो उसका नाम कमेंट में जरूर बताना। अगर आपको एक भी चीज चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लगातार आपके लिए बनाता रहता हूं। So guys one by one मैं आपको दिखाने वाला हूं। सबसे पहले गाइस हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग डबल डेकर बस। ये देखो, है ना, ये एक तरह की बस है, बट गाइस ये बस होने के साथ साथ ये कुछ और भी है। पहले मैं आपको दिखाता हूं। देखो इसके टायर भी अच्छे तरीके से वर्क करते हैं, चारों टायर अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। यहाँ पे इसके ऊपर सीढ़ियां लगी हुई हैं जहां से आप ऊपर जा सकते हैं, है ना। और आगे से आप देख सकते हैं कैसी दिखाई दे रही है। ओवरऑल गाइस मैं आपको बता दूं, ये एक मेटल का Geometry box है जो कि कुछ इस तरह के पैटर्न में आता है। डीप सी मरमेड यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखो, है ना। ये एक Geometry box है, यहां से इसको ओपन करते हैं तो गाइस ये देखो कितना ब्यूटीफुल पैटर्न इसके अंदर बना हुआ है। ये देखो कैसे ये ओपन होती है, है ना। यहां पर एक ट्रे लगी है, नीचे भी बहुत ज्यादा स्पेस है, और तो और ये यहां से भी ओपन होती है, ये देखो। और यहां से ओपन करने के बाद इसके अंदर काफी ज्यादा स्पेस है गाइस, ये देखो, है ना, कितना ज्यादा स्पेस इसके अंदर है, बहुत ज्यादा सामान इसके अंदर आ सकता है। यहाँ पे वन से नाइन तक टेबल भी लिखा हुआ है। इसको हम कुछ इस तरह से पूरा प्रॉपर ओपन कर सकते हैं गाइस, ये देखो, है ना। और इसकी सबसे अमेजिंग बात है कि यहाँ पे इसके अंदर एक Sharpener लगा हुआ है। यहां से इसको ओपन करके मैं आपको दिखाता हूं, ये देखो गाइस, इसके अंदर एक Sharpener भी लगा हुआ है जो कि pencil को शार्प कर सकता है। बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही यूनिक टाइप का गाइस ये Geometry box है जो कि बस वाले डिजाइन में आता है। प्राइस इसका लगभग चार सौ रुपए के आसपास है। सो गाइस इसको मैं साइड में रखता हूं। और गाइस ये देखो हमारे पास एक बहुत ही यूजफुल गैजेट है जो कि आप देख सकते हैं, है ना। यहाँ पे लिखा है द डॉग और यहाँ पे डॉग बना हुआ है और कुछ इस तरह का ओवरऑल इसका पैटर्न है। इसको मैं यहाँ से ओपन करता हूं तो गाइस ये देखो ये मल्टी टूल बॉक्स है जिसके अंदर आपको काफी सारी चीजें मिल, देखने को मिलती है। सबसे पहले गाइस ये देखो, है ना, नेल्स को शार्प करने वाला एक टूल देखने को मिलता है। और गाइस ये देखो यहाँ पे एक सीजर है, यानी कि कैंची भी है, ये देखो, है ना। ये आपके हाथों पे कहीं पर भी बाल है या कोई भी कागज काटना है उसके लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे गाइस ये देखो यहाँ पे कुछ इस तरह की एक चिमटी है, ये देखो टूल है जिससे आप छोटी छोटी चीजों को पकड़ के उठा सकते हैं। और गाइस सबसे अमेजिंग चीज जो इसके अंदर है वो है गाइस ये देखो बहुत ही प्यारा सा दिखाई देने वाला एक नेल कटर। मैं आपको दिखा देता हूं गाइस, ये देखो छोटा सा नेल कटर है, बट गाइस देखने में कितना ज्यादा क्यूट सा है। साइज आप इसका देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा छोटा साइज है, बट गाइस काफी अमेजिंग है। ओवरऑल गाइस ये बॉक्स बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। अगर आप इसको अपने पास रखते हैं तो काफी मतलब आपको ये काम आ सकता है और काफी अमेजिंग है। डेढ़ सौ रुपए का गाइस ये मुझे मिला है, इसको साइड में रखते हैं। और गाइस ये देखो ये है बहुत ही यूनिक चीज जो कि हर बच्चे को पसंद आएगी। गाइस ये है एक अंगूठी का सेट जो कि कुछ इस तरह के दिल वाली शेप में आता है, ये देखो, है ना, अंगूठी का सेट है। इसको मैं यहां से ओपन करता हूं गाइस, ये देखो, वाओ, इसके अंदर हमें टोटल थर्टी रिंग्स देखने को मिलती है अलग अलग डिजाइन वाली। तो वन बाय वन मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो गाइस, ये टमाटो वाले डिजाइन में स्माइली आप देख सकते हैं, है ना। और गाइस बहुत यूनिक यूनिक है, वही मैं आपको दिखाता हूं। देखो ये देखो, ये आइसक्रीम वाले डिजाइन में कितनी ज्यादा कूल लग रही है गाइस, वाओ यार मजा ही आ गया। और यहाँ पे एक छोटी सी कैट है, ये देखो, है ना, और ये देखो यहाँ पे कुछ इस तरह का पेंगुइन है येलो color का, वाव। और गाइस ये देखो सनफ्लावर वाले डिजाइन में भी रिंग हमें इसके अंदर देखने को मिलती है और एक गिटार वाले डिजाइन में भी है गाइस। ये देखो एक गिटार वाले डिजाइन में काफी सारी हैं, वैसे तो आप अपने पास से देख सकते हैं। ये देखो ये ये फिश वाले डिजाइन में, ये देखो ये किसी फ्रूट वाले डिजाइन में, फ्लावर वाले डिजाइन में, ये देखो आइसक्रीम वाले डिजाइन में भी है, कैट वाले डिजाइन में भी है, ये देखो मरमेड वाले डिजाइन में भी है। ये देखो कितनी सारी रिंग्स हैं गाइस इसके अंदर। और ये बहुत ही ब्यूटीफुल बॉक्स है, काफी ज्यादा मजेदार है और बच्चों का ये चीजें बहुत ही ज्यादा पसंद होती है। इसकी क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अच्छी है और जो रिंग्स है ना गाइस ये खराब नहीं होंगी पानी में भीगने से या फिर घिस के पुरानी हो जाए, ऐसा भी नहीं होगा। इनकी क्वालिटी सच में काफी ज्यादा अच्छी है। और गाइस इसके बाद हमारे पास है यहाँ पर छोटी छोटी चीजें, जैसे कि हमारे पास यहाँ पर एक पिंक color का हेयर ड्रायर, ये देखो है ना। और गाइस ये हेयर ड्रायर होने के साथ साथ एक Sharpener भी है, टेन रुपीज इसका प्राइस है। ये देखो यहाँ पे इसके अंदर लगा हुआ एक Sharpener जो कि pencil को शार्प करने के काम आएगा। ये देखो इसको पहले आपको कुछ इस तरह से कवर कर देना है, ऐसे नहीं होगा जी, ऐसे बंद होगा। यहां से आपको pencil डालनी है और यहां से आप जब pencil शार्प करेंगे तो कचरा इसके अंदर ही रहेगा, बाहर नहीं आएगा। और गाइज ये देखो इसी तरह से हमारे पास और भी Sharpener है, जैसे ही गाइज ये देखो ये शार्क वाले डिजाइन में, ये देखो यहां से मैंने इसको ओपन किया तो अंदर इसके Sharpener लगा हुआ है। और गाइस बेबी शार्क वाले डिजाइन में Sharpener है, कितना अमेजिंग है। टेन रुपीज इसका भी प्राइस है। और यहां पर आप देख सकते हैं टू इन वन चीज, ये मैं आपको दिखाता हूं। ये तो आपको हंड्रेड परसेंट बहुत ज्यादा यूनिक दिखने वाला है। ये देखो हमारे हाथ में कुछ इस तरह का छोटा सा पता नहीं क्या है ये कार्टून टाइप का, but guys this is also a sharpener. यहां से आप pencil डालोगे तो pencil को यहां से शार्प कर सकते हो। और इसका डिजाइन देखो बहुत ही अमेजिंग है। और जिसकी ऊपर की पूरी बॉडी है ये Eraser है, आप कुछ इस तरह से pencil का लिखा हुआ इरेज भी कर सकते हैं, है ना। डिजाइन आप देख सकते हैं, color आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग है। और इसकी पैकिंग भी आप देख सकते हैं बहुत ही यूनिक है। ट्वेंटी रुपीज इसका प्राइस है, आप देख सकते हैं। वाओ मजा ही आ गया गाइस। इसको मैं साइड में रखता हूं। और हमारे पास है यहां पर एक पॉपेट वाला कुछ इस तरह का Pouch, ये देखो ये गर्ल्स के लिए आप देख सकते हैं मिकी माउस का पैटर्न बना हुआ है, यहाँ पे इसके ऊपर पॉपेट है और कुछ इस तरह का स्ट्रैप आता है इसके साथ, जिससे आप इसको अपने गले में टांग सकते हैं एक Bag की तरह, है ना। और इसके अंदर कितना स्पेस है ये मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो इसके अंदर काफी ज्यादा स्पेस है, मतलब पैसे वगैरह कॉइन वगैरह रख सकते हैं। छोटे बच्चों को तो ये बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाला है। इसके अंदर जो पॉपेट लगे हुए हैं देखो ये सारे पॉपेट वर्क भी करते हैं, ऐसा नहीं है कि पॉपेट है सिर्फ काम नहीं करते हैं, ये सारे पॉपेट अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। देखो भाई वाओ, ये देखो है ना, तो काफी अमेजिंग है। वन फिफ्टी रुपीज इसका प्राइस है। ओवरऑल आप देख सकते हैं इसके स्ट्रैप के ऊपर भी मिकी माउस का पैटर्न बना हुआ है। color आप देख सकते हैं, डिजाइन आप देख सकते हैं। मुझे तो पर्सनली ये बहुत ही ज्यादा पसंद आया इसके डिजाइन की वजह से, क्वालिटी की वजह से। ये देखो इसको आप कितना भी बैंड कर लो ये बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। देख सकते हैं आप, मैंने इसको पूरा अपने हाथ में कैद कर लिया। ये देखो अब मैं इसको छोड़ूंगा तो गाइज ये देखो इसकी क्वालिटी इतनी ज्यादा उस समय गाइज आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा। सो गाइज इसके बाद हमारे पास है यहाँ पर ये देखो एक खेलने वाला टॉय। ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक कीड़ा है और गाइज आप देख सकते हैं कैसा ये दिखाई दे रहा है। इससे खेलते कैसे मैं आपको बताता हूं। ये देखो यहां से आपको इसको अपनी फिंगर में कुछ इस तरह से फंसाना है, ये देखो है ना, और ऐसे ऐसे खेल सकते हैं गाइज इससे। देखो है ना कितनी अमेजिंग चीज। और इसके अंदर लाइट भी जलती है, देखो ये आपको दिखाई दे रही होगी। और ये लाइट अंधेरे में बहुत ज़्यादा कमाल की लगती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। वाओ, इसकी लाइट भी काफी अच्छी है। और गाइस आप देख सकते हैं इसको आप कितना भी दबाएं खराब नहीं होता है। इसके ऊपर जो बाल लगे हुए हैं ये भी आप देख सकते हैं। वाओ यार, काफी इंटरेस्टिंग सी चीज है, मुझे बहुत ज्यादा पसंद आ रही है। और गाइस जब इससे आप खेलेंगे तो गाइस बोर नहीं होंगे, क्योंकि इसको पकड़ने में काफी ज्यादा सेटिस्फाई लगता है। ये देखो मजा आ गया। सिक्सटी रुपीज का मुझे मिला है गाइज ये। इसके बाद गाइज हमारे पास है यहाँ पर एक हर किसी की फेवरेट, यानी कि एक बहुत बड़ी स्लाइम की डिब्बी है। देखो स्लाइम, स्लाइम की बॉटल भी हम इसको कह सकते हैं। इसके अंदर मिलती है ट्रांसपेरेंट पिंक color की स्लाइम, जिसका प्राइस आपको 80 से 100 रुपीज के आसपास आराम से मिल जाएगा। ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्लाइम मेरे हाथ में है। और गाइस स्लाइम से खेलना हर किसी को पसंद होता है। और जो ये वाली स्लाइम मेरे हाथ में, इसकी क्वालिटी की सबसे अमेजिंग बात यह है कि ये आपके कपड़ों पर नहीं चिपकेगी, आपके हाथ पर नहीं चिपकेगी। ये देखो, ये देखो मैं इसको अपने हाथ में यूज कर रहा हूं, ये मेरे पे मतलब बिल्कुल भी मेरे को परेशान नहीं कर रही है कि मेरे चिपचिपी हो रही है, कपड़ों में चिपक जाए। नॉर्मल जो स्लाइम होती है ना बिल्कुल लिक्विड वाली, वो आपके कपड़ों में चिपक सकती है। और यहाँ पे इसके अंदर ये देखो यूनिकॉर्न का कुछ इस तरह का पार्ट डाल रखा है। सो गाइस आप देख सकते हैं काफी अमेजिंग और काफी यूनिक टाइप की स्लाइम है। बॉटल का साइज भी आप देख सकते हैं, ये देखो मेरे हाथ में कितना बड़ा इसका साइज है। सो गाइस ये देखो इसके अंदर मैं वापस डाल देता हूं इसको। सो गाइस अगर आपको स्लाइम के साथ खेलना पसंद है तो ये चीज आपको 100% पसंद आनी चाहिए। मेरे पास काफी अलग-अलग क्वालिटी वाली स्लाइम पड़ी हुई है। सो गाइस आज पिंक color के कलेक्शन में मैंने आपको ये वाली दिखाई है, इसको यहाँ पे रख लेते हैं। और गाइस ये देखो बहुत ही यूनिक चीज जो कि है गाइस एक Piggy bank, यानी कि मेटल का गुल्लक। ये देखो, ये देखो कैट वाले डिजाइन में, और आप देख सकते हैं कितना ज्यादा क्यूट ये दिखाई दे रहा है। यहां पे इसके हैंडल लगा हुआ है, कुछ इस तरह से आप इसको होल्ड कर सकते हैं। और यहां से आप इसके अंदर कॉइन भी डाल सकते हैं। मैं आपको कॉइन डाल के दिखाता हूं गाइस। ये देखो ये मेरे पास यहाँ पे कॉइन है, है ना, आप देख सकते हैं। और ये सारे कॉइन आप इसके अंदर यहां से डाल सकते हैं, पैसे भी डाल सकते हैं। ये देखो, है ना। और गाइस इसके ऊपर ताला लगा हुआ है यहाँ पे, जो कि कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूं ओपन करके, ये देखो। और ताले की छोटी सी चाबी है जो कि यहाँ पे गिर गई है, ये रही। और गाइस चाबी तो नीचे जाई जा रही है, मैं दिखा देता हूं। ये देखो छोटी सी चाबी और ताला हमें इसके साथ देखने को मिलता है। और कुछ इस तरह का Piggy bank है। ताला खोलने के बाद आप यहां से लॉक खोलेंगे और अंदर आप देख सकते हैं जो कॉइन मैंने इसके अंदर डाले थे सारे के सारे कॉइन यहीं पर रखे हुए हैं, है ना। सो गाइस आप देख सकते हैं काफी ब्यूटीफुल सा है ये, मुझे तो पर्सनली ये बहुत ही ज्यादा पसंद आया। और गाइस इसके बाद हमारे पास एक बहुत ही स्पेशल चीज जो कि है गाइस एक बहुत ही बड़ा Eraser का सेट। इसका प्राइस है टू फिफ्टी रुपीज, ढाई सौ रुपए मुझे मिला गाइस, आप देख सकते हैं। और कुछ इस तरह का फेरी टेल पैलेस यहाँ पे लिखा हुआ है, पूरा बॉक्स आप देख सकते हैं। इसके अंदर आपको अलग अलग डिजाइन वाली Eraser देखने को मिलने वाली है। सो गाइस मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखो पहले हम इसको ओपन करके इरेजर्स बाहर निकालते हैं। और गाइस आज से पहले आपने ऐसी चीज कभी नहीं देखी होगी। ये देखो हमें इसके अंदर Eraser देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनिकॉर्न वाले डिजाइन वाले Eraser. वाओ गाइज ये देखो मेरे हाथ में कितनी सुपर कूल दिखाई दे रही है। और गाइज pencil का लिखा हुआ ये बहुत आराम से इरेज कर सकती है Eraser, है ना। और गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं पाइनएप्पल वाले डिजाइन में, ये फ्लावर वाले डिजाइन में, और ये एक छोटा सा कीड़ा है, पता नहीं कैसा कीड़ा है, इसका डिजाइन आप देख सकते हैं। ये देखो कितना अमेजिंग लग रहा है गाइज, है ना, मजा आ गया। और गाइज यहाँ पे देखो एक किला जो कि फोर्ट होता है उस वाले डिजाइन में भी है, मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये देखो क्या लग रहा है गाइज, है ना, इसकी Eraser की क्वालिटी देखो। और बाकी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये जादुई छड़ी वाले डिजाइन में Eraser है, कितनी ज्यादा सुपर कूल है। और यहाँ पे एक क्राउन है, यहाँ पे रिंग है, यहाँ पे देखो रेनबो का डिजाइन भी बना हुआ है, ये मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। और गाइज ये देखो ये है रेनबो डिजाइन वाली Eraser. सो गाइज आप देख सकते हैं एक बॉक्स के अंदर आपको अलग अलग डिजाइन की Eraser देखने मिलेगी। यहाँ पे एफिल टावर है, यहाँ पे कुछ यूनिकॉर्न है, यहाँ पे देखो स्वैन बना हुआ है, यहाँ पे बटरफ्लाई है, और काफी अलग अलग डिजाइन वाली Eraser पूरे बॉक्स के अंदर में देखने को मिलती है। इस बॉक्स का प्राइस 200 से 250 रुपए के आसपास आपको मार्केट में आराम से अवेलेबल हो जाएगा। इसको मैं रख लेता हूँ इस साइड में। और हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा सा Bag, ये देखो, है ना, very cute happy everyday यहाँ पे लिखा हुआ है। पॉकेट वाला Bag है, Bag का साइज आप देख सकते हैं, Bag के साथ स्ट्रैप कैसे मिलते हैं ये भी आप देख सकते हैं, है ना। ओवरऑल आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं, अंदर कितना ज्यादा स्पेस है ये भी देख सकते हैं। और बच्चों का ये चीजें बहुत ही ज्यादा पसंद आती है। यहाँ पे इसकी चैन है, कुछ इस तरह से इसको बंद कर सकते हैं। और जिसका पॉकेट है ये देखो, सारे पॉकेट अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। देखो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पॉकेट इसके ऊपर बना रखे हैं। वन फिफ्टी रुपीज के आसपास आपको ये मिल सकता है। इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं। और इसको भी कितना भी बैंड कर लो गाइस ये खराब नहीं होगा, आप देख सकते हैं। मैं इसको ओपन करता हूं, ये देखो Bag आपका वैसा का वैसा ही है। सो गाइस अगर आप गर्ल्स हैं तो आपको ये Bag जरूर पसंद आना चाहिए, क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत औसम है। इसका जो डिजाइन है ये देखो, यहाँ पे ईयर्स बने हुए, कैट वाले डिजाइन में थोड़ा सा ये आपको दिखाई भी दे रहा होगा। सो गाइस मुझे तो पर्सनली ये Bag बहुत ही ज्यादा पसंद आया। सो गाइस इसको भी रख लेते हैं साइड में। और ये देखो हमारे पास है यहाँ पर एक छोटी सी बाइक। और गाइस ये बाइक वाला डिजाइन मैं बता देता हूं आपको एक्चुअल में क्या है। ये एक Sharpener है, देखो यहां से pencil डालेंगे तो यहां से pencil को शार्प कर सकते हैं। इसके टायर भी घूमते हैं, आप इसको चलाना चाहें ना इस तरह से तो गाइस ये चल भी सकती है, है ना। और गाइस इसके अंदर जो Sharpener लगा हुआ है मैं आपको दिखाता हूं कैसे बाहर आएगा। गाइस को हमें ओपन करना पड़ेगा पूरा का पूरा। ये देखो यहाँ पे इसके नीचे यहाँ पे Sharpener लगा हुआ है जो कि आप देख सकते हैं। सो गाइस मैं इसको पूरा ओपन नहीं करता हूँ। ट्वेंटी रुपीज इसका प्राइस है। क्वालिटी आप देख सकते हैं, डिजाइन आप देख सकते हैं। मुझे तो पर्सनली बहुत ही ज्यादा पसंद है इसका डिजाइन। और गाइस जब इससे pencil को मैंने शार्प करके देखा था ना गाइस, इसने pencil को बहुत ही ब्यूटीफुल शार्प किया था। और गाइस इसके बाद हमारे पास है यहाँ पर एक और Eraser का सेट। ये देखो आइसक्रीम कोन वाले डिजाइन में Eraser, थर्टी रुपीज इसका प्राइस है। यही मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो आपने आज से पहले ऐसी Eraser नहीं देखी होगी। और गाइज ये देखो, वाओ क्या सुपर कूल डिजाइन है गाइज। आइसक्रीम कोन वाले डिजाइन में एक बहुत ही प्यारी Eraser. यहाँ पे आउल बना हुआ है, उल्लू का डिजाइन बना हुआ है। और गाइज आप इसको पकड़ के किसी भी एंगल से pencil का लिखा हुआ इरेज कर सकते हैं। सो गाइज सबसे पहले आप इसका डिजाइन देखो, इसका साइज आप देख सकते हैं मेरे हाथ में। ऐसी Eraser बहुत ही कम बच्चों को यूज करने को मिलती है। अगर आप लकी हैं तो आपको भी ये Eraser मिल सकती है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना गाइज, और वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। सो गाइज बहुत सारे टॉयज हैं, और अगर आप ऐसी वीडियो और भी देखना चाहते हैं तो गाइज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
और गाइस मैं इसको पहले अच्छे से पैक कर देता हूँ। ये देखो, है ना, इसका बॉक्स भी आप देख सकते हैं कितनी अमेजिंग क्वालिटी है। इसको मैं रखता हूँ साइड में। और हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा हेलो किटी वाले डिजाइन वाला पिंक कलर का Geometry box, है ना। गाइस ये नॉर्मल Geometry box नहीं है, मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। हेलो किटी बहुत ही फेमस कार्टून है जिसके डिजाइन पर इसको बनाया गया है। पहले हम इसको ओपन करते हैं गाइस, ये देखो, है ना, इसके अंदर मिलता है एक मैजिकल मार्कर। और यहाँ पे देख सकते हैं आप pen pencil color होल्डर लगा हुआ है, काफी सारा स्पेस है, स्पेस भी आपको अच्छा खासा दिखाई दे रहा होगा। और गाइस यहां से अगर हम इसको ओपन करते हैं गाइस, दूसरी साइड से भी इसके अंदर बहुत ज्यादा स्पेस है। ओवरऑल गाइस हम इसको दोनों साइड से ओपन कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और तो और गाइस जो इसका मैजिकल मार्कर है कैसे वर्क करता है मैं आपको बताता हूँ। ये देखो, यहाँ पे हमें इसके अंदर एक ट्रे देखने को मिलती है और गाइस इस मैजिकल मार्कर को हम इस ट्रे के ऊपर यूज कर सकते हैं। कैसे यूज कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं। ये मार्कर पहले हम यहाँ पे चलाएंगे, ये देखो, और जो इसके ऊपर लिखा हुआ है हम इसको इरेज कर सकते हैं। इरेज कैसे करेंगे, ये देखो जो इसका ब्रश है ना, ये देखो यहाँ पे इसके कैप के ऊपर ब्रश देखने को मिलता है, इससे हम इसको इरेज कर सकते हैं। ये देखो गाइस इरेज हो गया है ना। मैं आपको दोबारा यूज करके दिखा देता हूं। ये देखो यहाँ पे मैंने मार्कर से कुछ भी लिखा और ऐसे करके आप आराम से इरेज कर सकते हो, इसीलिए इसको मैजिकल मार्कर कहा जाता है। और बच्चे कुछ और भी इसको बोलते होंगे, मुझे आइडिया नहीं है, बट गाइस आप देख सकते हैं Geometry box के अंदर में कुछ इस तरह की ऑसम चीज देखने को मिलने वाली है। इसको गाइस मैं दूसरी साइड डाल देता हूं यहाँ पे। सो गाइस मुझे तो पर्सनली ये बहुत ही ज्यादा पसंद आया, इसको मैं साइड में रख लेता हूं। और गाइस ये देखो यहाँ पे हमारे पास एक डिज्नी प्रिंसेस वाला कुछ इस तरह का Geometry box, ये देखो ये मेटल क्वालिटी में आता है, ये आप देख सकते हैं। ये देखो यहाँ पे इसके ऊपर डॉल वगैरह बनी हुई है और यहाँ पे देखो डिज्नी प्रिंसेस बनी हुई है, बहुत ही अमेजिंग है। इसको भी ओपन करके देखते हैं। वाओ गाइस ये देखो इसके अंदर में डिज्नी प्रिंसेस वाला एक स्केल देखने को मिलता है। यहाँ पे Eraser है, Sharpener है, pencil है और एक ट्रे भी लगी हुई है आई थिंक। इस ट्रे को हटाएंगे तो गाइस इसके नीचे और भी ज्यादा स्पेस होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो काफी बड़ा इसका साइज है, ये नॉर्मल Geometry box से तो काफी ज्यादा बड़ा है, है ना, मजा आ गया। इसका साइज आप देख सकते हैं। वाह यार, अगर आप डिज्नी प्रिंसेस कार्टून को पसंद करते हैं तो गाइस ये आपको जरूर इस्तेमाल करना चाहिए। काफी सारे आइटम भी इसके अंदर देखने को मिलता है। यहाँ पे एप्पल का लोगो भी बना हुआ है। सो गाइस काफी यूनिक टाइप की चीज है। और इसके बाद गाइस हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा पेपा पिग वाले डिजाइन वाला कुछ इस तरह का pencil Pouch. इसको हम pencil Pouch, pencil case और Geometry box कुछ भी कह सकते हैं। सो गाइस जल्दी से मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूं। इसका प्राइस गाइस लगभग लगभग मैं आपको बताऊं ढाई सौ से तीन सौ रुपए के आसपास होगा। और गाइस ये आपको अलग-अलग कार्टून कैरेक्टर में मिल जाएगा, जैसे कि हमारे पास ये पेपा पिग वाला है, है ना, आपको Spiderman, Batman, Iron Man, Doraemon, Ben ten, हर एक कैरेक्टर में आपको मिल जाएगा। सो गाइस इसको मैं यहाँ पे रखता हूं। और ये देखो पेपा पिग वाला Geometry box हमारे हाथ में है और कितना अमेजिंग है। यहाँ पे पेपा पिग लिखा हुआ है, पेपा पिग बना हुआ है और ओवरऑल आप देख सकते हैं कितनी अमेजिंग इसकी क्वालिटी है, है ना। इसकी सबसे अमेजिंग बात है इसको यूज करने पे ना गाइस ये घिसता नहीं है, पुराना नहीं दिखाई देता है।
और गाइस यहाँ पे इसके डबल चैन लगी हुई है, चैन की क्वालिटी भी आप देख सकते हैं। वाह, मजा आ गया। सो गाइस इसको मैं यहाँ से ओपन करता हूँ और इसके अंदर है ये देखो कितना अमेजिंग स्पेस हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। और गाइस मैं आपको बता देता हूँ इसको कैसे यूज करते हैं। यहाँ से हम इसकी चैन खोलेंगे तो इसके अंदर आप बहुत सारा सामान होल्ड कर सकते हैं और चैन को बंद करने के बाद सामान आपको यहाँ पर दिखाई देता रहेगा। यहाँ पे पेन pencil color को लगा सकते हैं ताकि वो इस Geometry box के अंदर अंदर भागे ना। और यहाँ पर ही बहुत ज्यादा स्पेस है। ओवरऑल आप देख सकते हैं इसके अंदर ना तीन या चार Geometry box का सामान आ सकता है, इतना बड़ा इसका साइज है और इसके अंदर बहुत ज्यादा स्पेस है। ये देखो मजा आ गया गाइस। अगर आपने इस तरह का बड़ा pencil केस या Geometry box यूज किया तो वीडियो को लाइक जरूर करना। इसके बाद गाइस हमारे पास है ये देखो कुछ इस तरह का प्यारा सा एक Sharpener. वाओ, डाइस वाले डिजाइन वाला Sharpener है ना, जो लूडो का डाइस होता है। देखो यहाँ पे नंबर भी लिखे हैं six four five two three है ना। इसको मैं ओपन करता हूं गाइस, ये देखो खुल जा सिम सिम। इसके अंदर लगे हुए हैं डबल Sharpener जो कि pencil को शार्प करते हैं। आप पास से देख सकते हैं। ये देखो इसको मैं बंद करता हूं और गाइस कैसे इसको यूज करेंगे मैं आपको बता देता हूं। सो गाइस ये बंद नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों ऐसे हो जाए शायद। ये देखो ये बंद हो गया। यहां से आपको pencil डालनी है और pencil को आप कुछ इस तरह से घुमाएंगे तो pencil को शार्प कर देता है। और सबसे अमेजिंग बात है देखो यहाँ पे एक छोटा छेद है, एक बड़ा छेद है। बड़ा वाला छेद pencil को थोड़ा लॉन्ग शार्प करता है और छोटा वाला थोड़ा शॉर्ट शार्प करता है। मतलब pencil को आप लंबा और छोटा भी छील सकते हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं काफी अमेजिंग है। बीस रुपए इसका प्राइस है। और गाइस इसके बाद ये देखो, आज तक आपने ये वाला Geometry box तो बिल्कुल नहीं देखा होगा, मैं आपको बताता हूं क्यों। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे डिज्नी प्रिंसेस बनी हुई है, इसकी मोटाई आप देख सकते हैं, ये देखो वाओ बहुत ही यूनिक चीज है। और ये यूनिक क्यों है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले यूनिक क्यों है, क्योंकि इसके ऊपर डिज्नी प्रिंसेस बनी हुई है। और अगर हम इसको यहां से ओपन करते हैं तो गाइस ये देखो इसके अंदर यहां पर पियानो है जो कि गाइस साउंड करता है। मैं इसको ऑन करना पड़ेगा I think. इसके अंदर में बैटरी डालनी पड़ेगी गाइस। ये देखो बैटरी इसके अंदर डली हुई है और यहां से हम इसको ऑन करेंगे। देखो ऑन ऑफ का बटन है, इसको ऑन करते हैं आप गाइस। ये देखो है ना पियानो काम कर रहा है। I think battery ना डाउन हो गई है जिसकी वजह से साउंड थोड़ा कम आ रहा है, बट गाइस इसका साउंड भी बहुत अच्छा है। देखो मैं चेक कर लेता हूं, ये देखो साउंड आपको बहुत ही हल्का आ रहा होगा, पता नहीं क्यों, शायद इसकी बैटरी डाउन हो गई है। बट गाइस आप देख सकते हैं जो गिटार है वो वर्किंग कंडीशन वाला है, है ना, बहुत ही अमेजिंग सी चीज है। सो गाइस नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके अंदर बैटरी डाल के दिखाऊंगा क्योंकि फिलहाल मेरे पास बैटरी नहीं है। सो गाइस पियानो वाला आपको एक Geometry box देखने को मिलता है। यहाँ पे इसके ऊपर काफी सारी चीजें भी लिखी हुई हैं, ये पता नहीं क्या है। ये देखो ये आपको सीखना पड़ेगा जो इसके ऊपर इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं ये कैसे वर्क करते हैं। सो गाइस मैं इसको ऐसे बंद कर सकता हूँ। देखो अगर आप इसको, आपको इसका पियानो खोलना है तो आपको सिंपली यहां से इसको उठाना है और ये देखो पियानो ओपन हो जाता है। ये देखो है ना कितनी अमेजिंग चीज। ये देखो यहाँ पे इसको ऐसे आप उठाएंगे, सो गाइज ये देखो कुछ इस तरह से पियानो बंद हो जाता है। और गाइज इसको बंद करते हैं, यहां से ओपन करेंगे तो गाइज ये देखो इसके अंदर आपको क्या स्पेस देखने को मिलता है। वाओ कितना ज्यादा स्पेस है इसके अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं pen pencil color होल्डर पैसे वगैरह आप कुछ भी रख सकते हैं। इसको हम यहां से बंद करेंगे तो गाइज ये दूसरी साइड से भी ओपन होता है। ये देखो गाइज अब आप देख सकते हैं एक Geometry box के अंदर कितने सारे फंक्शंस आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे बटन है, बटन हम दबा के देख लेते हैं, ये बटन पता नहीं किस काम आएगा। और गाइस I think यहाँ पे भी देखो इसके अंदर Sharpener लगा हुआ है, ये देखो यहाँ से pencil डालेंगे तो pencil को शार्प कर सकते हैं। सो गाइस काफी अमेजिंग सी चीज है ये तो, मतलब गाइस मैंने किसी भी Geometry box में नहीं देखा है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं, यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, और शायद दो साइड से ही ओपन होगा गाइस ये। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे आप Eraser रख सकते हैं, Sharpener से pencil शार्प कर सकते हैं, पियानो यूज कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग है गाइस। अगर आपने आज से पहले इतना अमेजिंग Geometry box देखा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना गाइस। इसको मैं यहाँ पे रख लेता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ हमारे पास है यहाँ पर हेलो किटी डिजाइन वाला कुछ इस तरह का एक प्रोजेक्टर वाला Watch जिसका प्राइस है हंड्रेड रुपीज। सो गाइस मैं आपको दिखाता हूँ ये, उसके लिए गाइस मुझे इसे निकालना पड़ेगा बाहर। हंड्रेड रुपीज में इतना अमेजिंग Geometry box, मतलब Watch, मैंने Geometry box बोल दिया गलती से, बट गाइज आप देख सकते हैं कैसा इसका डिजाइन है। हाथ में पहनेंगे तो गाइज ये ऐसा दिखाई देगा। वाओ क्या क्वालिटी है गाइज। और हेलो किटी का यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है, यहाँ पे हेलो किटी लिखा हुआ है इसके पट्टे के ऊपर, यहाँ पे आप देख सकते हैं हेलो किटी बना हुआ है। ओवरऑल आप इसका डिजाइन देख सकते हैं, बच्चों को बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है। यहाँ पे स्ट्रैप है, इसको हटाने के बाद हम इसको अच्छे से यूज कर सकते हैं। और गाइज अगर हम इसको यहाँ से ओपन करेंगे तो गाइज ये देखो तीन बज के इकतीस मिनट इसके अंदर दिखा रखे हैं। यहाँ पे बटन है, बटन दबा के आप टाइम भी सेट कर सकते हैं। ये देखो आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देखो है ना, बटन दबा के आप टाइम भी सेट कर सकते हैं। और, और गाइज ना यहाँ पे बटन है, यहाँ पे इसके अंदर प्रोजेक्टर लगा हुआ है। अगर ये वाला बटन हम दबाते हैं देखो कुछ इस तरह से, तो इसके अंदर से लाइट निकलती है जिससे आप अलग अलग कैरेक्टर देख सकते हैं। और यहाँ पे कुछ इस तरह का बटन है, देखो अगर आप इसको घुमाएंगे तो आप अलग अलग कैरेक्टर को देख सकते हैं। टोटल हमें इसके अंदर पांच छह कैरेक्टर देखने को मिलते हैं। काफी अमेजिंग प्रोजेक्टर Watch है। तो चलो गाइज मैं आपको इसे यूज करके दिखाता हूँ। सो गाइज ये देखो प्रोजेक्टर Watch मेरे हाथ में, और मैं गाइज मैं इसका प्रोजेक्टर बटन दबाता हूं तो गाइज ये देखो दीवार पे आप देख सकते हैं आपको कुछ इस तरह से हेलो किटी दिखाई देगी। ये देखो Watch मेरे हाथ में है ना, और इसके अंदर से कुछ इस तरह से रोशनी आती है जो आपको दीवार पर कुछ ऐसे दिखाई देगी, ये देखो है ना। और अगर हम इसके साथ का एक बटन घुमाते हैं ना गाइज तो कुछ इस तरह से हम इसके अंदर कैरेक्टर भी चेंज कर सकते हैं। ये देखो टोटल छह कैरेक्टर में देखने को मिलते हैं, तो काफी अमेजिंग है। और जितना आप इसको दीवार से दूर लेके जाओगे उतना ये कैरेक्टर बड़ा होता जाएगा। ये देखो कितना बड़ा दिखाई दे रहा है फिलहाल, ये देखो ये हेलो किटी है, और जब मैं इसको दीवार के पास ले जाऊंगा तो गाइज आप देख सकते हैं कितना छोटा हो जाता है। तो काफी अमेजिंग है। और टोटल छह कैरेक्टर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो एक दो और गाइज ये तीन और ये चार और ये पांच और ये छह। ये देखो छह कैरेक्टर हैं इसके अंदर टोटल रिपीट होने लग जाते हैं दोबारा से। और इसके अंदर से जो रोशनी है वो कुछ इस तरह से बाहर आती है, देखो है ना। और इसको बंद करेंगे तो गाइज अंधेरे में ये कुछ ऐसी दिखाई देती है। तो काफी ज्यादा अमेजिंग हेलो किटी वाली Watch है गाइज ये। सो गाइज आपने देखा कि हमारी हेलो किटी वाली प्रोजेक्टर Watch कितनी ज्यादा अमेजिंग है, है ना। सो गाइज अगर आपने इस तरह के वॉचेज यूज किए हैं तो वीडियो को लाइक कर लेना। इसको यहाँ पे रख लेते हैं। और हमारे पास है यहाँ पर ये देखो कुछ इस तरह का एक पर्स। सो गाइज पूरा बॉक्स खाली होने वाला है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। ये देखो यहाँ पे हमें कुछ इस तरह का पर्स देखने को मिलता है जो कि गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्रूल लिखा हुआ है। इसको मैं यहाँ से ओपन करूंगा तो गाइज ये देखो इसके अंदर बहुत ज्यादा स्पेस है, है ना। गर्ल्स को ये बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा। इसके ऊपर यहाँ पे फेदर लगे हुए हैं, ये देखो वाओ क्या क्वालिटी है गाइज। और यहाँ पे आप इसकी चैन की क्वालिटी भी देख सकते हैं, ये देखो है ना, मेटल की चैन लगी हुई है इसके ऊपर।
वन फिफ्टी रुपीज इसका भी प्राइस है। ओवरऑल आप देख सकते हैं इसको आप गले में डालेंगे जब तो काफी ज्यादा सुपर कूल ये दिखाई देने वाला है। तो गाइस ये Pouch जो है इसको आप पर्स की तरह भी यूज कर सकते हैं, Geometry box की तरह भी यूज कर सकते हैं, और गर्ल्स जब इसको यूज करेंगे तो गाइस मजा ही आ जाएगा उनको, है ना। सो गाइस इसको भी साइड में रख लेते हैं। और हमारे पास है यहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग स्टेशनरी आइटम, ये देखो प्रिंसेस वाला स्टेशनरी आइटम जिसका प्राइस है टू हंड्रेड रुपीज। तो मैं इसको भी आपको ओपन करके दिखा देता हूं। ये मैंने इसको यहां से खोल लिया है और इसके अंदर में काफी सारी चीजें देखने को मिलती हैं जो कि प्रिंसेस वाली ही चीजें हैं। सबसे पहले हमें इसके अंदर यहाँ पे color देखने को मिलते हैं जो कि मैं आपको दिखा देता हूं ओपन करके। ये देखो ये है गाइज color ड्राइंग वाले कलर्स। ये देखो गाइज टोटल छह color हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। और तो और इसके अंदर Sharpener भी है, ये देखो ये Eraser है इसके अंदर पिंक color की, यहाँ पे पिंक color का Sharpener है। यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं डिज्नी प्रिंसेस वाली हमें इसके अंदर देखो दो दो pencil भी देखने को मिलती है। और यहाँ पे हमारे पास है डिज्नी प्रिंसेस वाला एक स्केल, और गाइस इसको ही मैं ओपन कर लेता हूं। ये देखो ये है डिज्नी प्रिंसेस वाला कितना बड़ा स्केल। और तो और इसके अंदर हमें एक Geometry box भी देखने को मिलता है। सो गाइस नीचे गिर गया सामान, कोई बात नहीं। ये देखो हमें इसके अंदर Geometry box भी देखने को मिलता है और इसको हम ओपन करेंगे तो गाइस ये सारा सामान हम इसके अंदर रख सकते हैं। ये देखो इस Geometry box के अंदर सारा सामान आ सकता है, तो काफी ज्यादा अमेजिंग चीज है। सो गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही यूनिक टाइप की और बहुत ही यूजफुल चीज है। अगर आप डिज्नी प्रिंसेस कार्टून को देखते हैं और आपको पसंद है तो ये आइटम आपको हंड्रेड परसेंट इस्तेमाल करना चाहिए। और गाइस इसके बाद हमारे पास है यहाँ पर ये देखो कुछ इस तरह का एक पिंक color का Sharpener जो कि काफी अमेजिंग है। ट्वेंटी रुपीज इसका प्राइस है। ये देखो एस्ट्रोनॉट वाले डिजाइन में कुछ इस तरह का Sharpener हमें देखने को मिलता है। यहां से हम इसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर हमें दो दो Eraser देखने को मिलती है। ये देखो छोटी छोटी Eraser जो भी काफी क्यूट क्यूट सी दिखाई दे रही है, है ना। और अगर हम इसको यहां से ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो इसके अंदर Sharpener लगा हुआ है जो कि pencil को शार्प करेगा। इसको मैं बंद करके आपको अच्छे से बताता हूं कि इसके अंदर pencil आप कैसे शार्प कर सकते हैं। देखो यहां से pencil डालेंगे तो pencil को शार्प कर पाएंगे और जो कचरा है वो इसके अंदर ही रहेगा, कचरा बाहर नहीं जाएगा, है ना। ट्वेंटी रुपीज के आसपास आपको ये मिल सकता है। और हमारे पास है यहाँ पर ये देखो एक वाटर गेम जो कि स्कूल Bag वाले डिजाइन में है। देखो स्कूल Bag का पूरा पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है। ओवरऑल आप देख सकते हैं ऐसा ही दिखाई देता है। इसके अंदर लिक्विड डला हुआ है, दो पिन बनी हुई है और यहाँ पे सर्कल है और यहाँ पे बटन है। जैसे हम बटन दबाते हैं तो कुछ इस तरह से देखो हम इस वीडियो वाटर गेम को खेल सकते हैं। वाओ गाइस कितना ज्यादा मजेदार है। और इन पिन के अंदर आपको ये सारे सर्कल डालने होते हैं जो कि काफी ज्यादा डिफिकल्ट होता है। सो गाइज ये देखो मैं बटन दबा रहा हूं तो गाइज ये इसके अंदर आ रहे हैं, है ना। अगर आपने वाटर गेम कभी खेली है तो आपको पता हो ये कितनी इंटरेस्टिंग होती है। और इसकी सबसे स्पेशल बात होती है इसके अंदर आपको कोई बैटरी नहीं डालनी है, इसको आपको चार्ज भी नहीं करना है, बस उठाओ और खेलना शुरू कर दो। सो गाइज वर्ल्ड में बहुत ज्यादा इस वाटर गेम को बच्चों द्वारा यूज किया जाता है। और गाइज ये देखो हमारे पास है यहाँ पर एक और Geometry box. ये देखो ये है फ्रोजन कार्टून वाले डिजाइन वाला Geometry box, आप देख सकते हैं। और कुछ इस तरह का ओवरऑल ये दिखाई देता है, है ना। यहाँ पे इसके ऊपर कैलकुलेटर लगा हुआ है, चार बटन बने हुए हैं। तो पहले मैं आपको कैलकुलेटर यूज करके दिखाता हूं। ये देखो ये मैंने बटन दबाया तो ऑन हो गया है। अब देखते हैं थ्री मल्टीप्लाई बाय नाइन आना चाहिए ट्वेंटी सेवन।
नाइन गाइज प्रेस ही नहीं हो रहा है, multiply by nine is equal ये देखो ट्वेंटी सेवन है ना। आप देख सकते हैं कैलकुलेटर अच्छे से वर्क कर रहा है, मैं आपको दिखाता हूं दोबारा से। Two multiply by six is equal ये देखो ट्वेल्व है ना। तो कैलकुलेटर इसका अच्छे तरीके से वर्क करता है। चार बटन है यहाँ पे, चारों बटन दबा के देख लेते हैं। एक, ये देखो Sharpener ओपन हो गया, दूसरे से एक और ट्रे ओपन होती है, तीसरे से भी एक और ट्रे ओपन होती है, ये देखो, और चौथे से भी ट्रे ओपन होती है, ये देखो। वाओ, कितना बढ़िया Geometry box है। यहां से आप देख सकते हैं इसके अंदर pen, pencil, color होल्डर लगा हुआ है और स्पेस कितना ज्यादा है इस Geometry box में। इसका प्राइस भी आपको ढाई सौ रुपए के आसपास मिलेगा गाइज। और दूसरी साइड से भी ओपन हो जाता है, देखो यहां से भी ओपन हो जाता है। यहाँ पे वन से नाइन तक टेबल लिखा हुआ है और गाइज आप देख सकते हैं कितना सुपर कूल ये दिखाई दे रहा है। और गाइज हमारे पास है यहाँ पर एक और Geometry box, ये देखो है ना, कुछ इस तरह का Geometry box हमें देखने को मिलता है। और गाइस यूनिकॉर्न वाले पैटर्न में है, ये तो बहुत ही ज्यादा स्पेशल दिखाई दे रहा है। क्वालिटी आप इसकी देख सकते हैं, ये देखो color आप देख सकते हैं, इसके चैन आप देख सकते हैं, ये देखो वन ट्वेंटी रुपीज इसका प्राइस है। यहां से मैंने इसको ओपन किया तो गाइस ये देखो इसके अंदर भी बहुत ज्यादा स्पेस है। इस चैन के अंदर आप सामान डाल के रख सकते हैं। और यहाँ पे pen, pencil, color होल्डर है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं काफी ज्यादा स्पेस है। सो गाइस बहुत ही अमेजिंग है। और यहाँ पे लिखा है रेनबो यूनिकॉर्न, ये देखो रेनबो यूनिकॉर्न वाले पैटर्न में आता है, तो काफी यूनिक टाइप की चीज हो गई ये भी। और सेम इसी तरह का एक और Pouch है हमारे पास, ये रहा है ना, यही मैं आपको दिखा देता हूं और दोनों का कंपैरिजन भी दिखा देता हूं। तो पहले मैं इसको यहां पे रख लेता हूं। ये देखो ये कुछ गर्ल वाले कार्टून में, ये भी कोई कार्टून होगा, मुझे नहीं पता कौन सा कार्टून है, बट गाइज ये देखो यहां से इसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर भी काफी ज्यादा स्पेस है। और सेम मैं आपको ये वाला भी दिखा देता हूं साथ में, आप देख लेना गाइज आपको इन दोनों में से कौन सा ज्यादा पसंद आ रहा है। ये देखो पहले आप इसका ऊपर से डिजाइन देख लो, ये देखो दोनों का डिजाइन आप देख सकते हैं, अलग अलग डिजाइन है, साइज लगभग सेम है। यहां से इसको ओपन करेंगे तो अंदर से ऐसा है और यहां से इसको ओपन करेंगे तो अंदर से ये ऐसा है। तो काफी अमेजिंग, काफी यूनिक टाइप की चीजें हैं। इसको भी मैं अंदर यहां पे रख लेता हूं। और हमारे पास है यहां पर एक कुछ इस तरह का यूनिकॉर्न वाले डिजाइन वाला Pouch, और ये भी बहुत ही अमेजिंग चीज है। इसकी क्वालिटी देखो पहले आप, है ना, ये भी खराब नहीं होती है। और गाइज यहां से अगर हम इसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर हमें स्ट्रैप देखने को मिलते हैं कुछ इस तरह के, और स्ट्रैप के साथ साथ हमें इसके अंदर और भी चीजें देखने को मिलती है। देखो मैं आपको दिखाता हूं, पहले इसको बाहर निकाल लेते हैं। देखो एक और स्ट्रैप है इसके अंदर, तो एक ही स्ट्रैप हम यूज करने वाले हैं। और यूनिकॉर्न वाला चाबी का छल्ला भी हमें इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। ये देखो है ना, कितनी अमेजिंग चीज है। यूनिकॉर्न वाला चाबी का छल्ला यूनिकॉर्न वाले Pouch के अंदर, इसको मैं यहां पे रख लेता हूं। और जो स्ट्रैप है, इस स्ट्रैप को अगर आप इसके ऊपर लगा लेंगे ना कुछ इस तरह से, देखो यहां से मैं आपको लगा के दिखाता हूं, तो गाइज आप इसको पर्स की तरह भी यूज कर सकते हैं। तो काफी अमेजिंग है गाइज, मुझे तो काफी यूनिक लग रहा है ये। देखो यहां से आप इसको यूज भी कर सकते हैं। यहां से आप इसकी चैन खोल के इसके अंदर जब सामान डालेंगे तो गाइज सारा सामान इसके अंदर आ जाएगा जो भी आप यूज करना चाहते हैं। तो काफी अमेजिंग है, इसको भी साइड में रख लेते हैं। और हमारे पास यहाँ पर डिज्नी फ्रोजन वाला कुछ इस तरह का बहुत ही प्यारा आइटम, जो कि है गाइज एक मिरर। यहां से हम इसको ओपन करेंगे तो गाइज ये देखो इसके अंदर मिरर लगा हुआ है जिसमें आप अपना चेहरा देख सकते हैं। मेरा मोबाइल आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देखो, तो काफी अमेजिंग है।
सो गाइज मुझे बहुत ही पसंद आया ये। और गाइज यहाँ पे छोटी छोटी चीजें हैं, जैसे कि गाइज ये देखो, एक है डोरेमोन वाले डिजाइन वाली Eraser और एक है गाइज ये देखो एलिफेंट वाले डिजाइन वाली Eraser, और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक आउल वाले डिजाइन वाली Eraser. तीन तीन Eraser हैं अलग अलग डिजाइन वाली, सभी का प्राइस है टेन टेन रुपीज। और एक ये कुछ इस तरह का टेडी बियर है, इसको हम ओपन करेंगे तो गाइस इसके अंदर हमें Sharpener देखने को मिलता है, है ना कितनी अमेजिंग। सो गाइस आप देख सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको बहुत सारे आइटम दिखा रहे हैं, पूरा बॉक्स खाली हो गया, एक दो आइटम बचे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। अगर इतने सारे आइटम में से अगर आपको एक भी आइटम पसंद आया उसका नाम कॉमेंट में बताना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नई वीडियो में अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye guys.